नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका G-One online Test की वीडियो में। दोस्तों आज का हमारा वीडियो इतिहास भाग दो। दोस्तों इतिहास भाग एक हमने पहले भी अपलोड कर चुके हैं। दोस्तों वह जीरो से स्टार्ट था, यानी हमने सबसे शुरू से पार्ट को इतिहास का स्टार्ट किया था। अगर आप इतिहास में बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं तो प्लीज़ दोस्तों वह पहला भाग देख लीजिए, उसमें हमने सबसे शुरू से स्टार्ट किया है। इतिहास के जो स्रोत हैं, विदेशी लेखक, उनके द्वारा लिखी पुस्तकें, किसके शासन काल में आए, अभिलेख तथा अभिलेख किस शासन से संबंधित हैं, वह सब कुछ हमने बड़े डिटेल से और ट्रिक याद किया है। तो दोस्तों प्लीज़ उसको देख लीजिए, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। दोस्तों इतिहास भाग दो में हम क्या पढ़ने वाले हैं एक बार नजर डाल लेते हैं। इसमें पढ़ेंगे प्रागैतिहासिक काल, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, सिंधु सभ्यता और सिंधु सभ्यता के जो शहर हैं, जो नगर थे, वो कौन सी नदी पर बने हुए थे, उनके खोजकर्ता कौन थे, कौन से सन में उनकी खोज हुई है और उनसे संबंधित हमें कौन कौन सी जानकारी मिली है, ये हम सब इसमें पढ़ने वाले हैं। वो भी सब कुछ शानदार एक ट्रिक लगा के हम इनको याद करेंगे। दोस्तों साथ ही साथ हम इसमें प्रश्नोत्तर टेस्ट भी लगाएंगे। वह हमने प्रश्नोत्तर रखे हैं जो हमेशा बार बार परीक्षा में रिपीट होते हैं, उनको हम पढ़ेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आपको हमारी वीडियो की सूचना मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करते हैं प्रागैतिहासिक काल से। दोस्तों ये क्या होता है? जिस काल में मनुष्य की जो घटनाएं थी उनका कोई लिखित विवरण हमें नहीं मिला है। सीधे सिंपल बातों में कह देंगे, ऐसा काल जिस काल का कोई भी लिखित लेख हमको प्राप्त नहीं हुआ है उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं नंबर दो की, अर्ध ऐतिहासिक काल, यानी ये उस काल को कहते हैं जिसमें हमें लेखन कला या लेख तो प्राप्त हुए हैं परंतु हम उनको पढ़ नहीं सके हैं, ऐसे काल को हम अर्ध ऐतिहासिक काल कहते हैं। क्लियर है दोस्तों? आगे देखते हैं, ज्ञानी मानव यानी होमोसेपियंस का प्रवेश इस धरती पे आज से लगभग तीस या चालीस वर्ष पूर्व माना जाता है। ठीक है, बात कर लेते हैं प्रागैतिहासिक काल के, इसको कितने भागों में बांटा है। दोस्तों हमने इसको तीन भागों में बांटा है। पहला पूरा यानी पूर्व पाषाण काल, जो अज्ञात काल से लेकर आठ हजार ईसा पूर्व के बीच की जो अवधि है वो पूर्व पाषाण काल के नाम से जानी जाती है। बात कर लेते हैं मध्य पाषाण काल की, यानी आठ हजार ईसा पूर्व से लेकर चार हजार ईसा पूर्व के बीच की जो अवधि है वो मध्य पाषाण काल के नाम से जानी जाती है। बात करते हैं नव पाषाण काल। नव पाषाण काल चार हजार ईसा पूर्व से लेकर पच्चीस सौ ईसा पूर्व के बीच की जो अवधि है उसे नव पाषाण काल के नाम से जानते हैं। बात करते हैं दोस्तों, दोस्तों पूरा पाषाण काल, इसमें क्या था, मनुष्य की क्या हालत थी। दोस्तों इसमें मनुष्य पूरी तरह से एक जानवर की भांति कार्य करता था, यानी वह शिकार करता था। ठीक है, शिकार पर पूरी तरह से शिकार पर निर्भर था।
पत्थरों के औज़ार बनाता था और इसमें सबसे अच्छी जो बात थी, इसमें आग की खोज उन्होंने कर ली थी। यानी आग की जो खोज हुई थी, क्वेश्चन बन जाता है कि आग की खोज किस काल में हुई, तो बड़े आसानी से आप लगा सकते हैं पूर्व यानी पूरा पाषाण काल में आग की खोज हुई थी। बात कर लेते हैं नव पाषाण काल की। तो नव पाषाण काल में मनुष्य ने पहिए का आविष्कार कर लिया था। सबसे अच्छी बात यह थी कि वह पहिए का आविष्कार कर चुका था। साथ ही साथ वह कृषि करना सीख गया था और कृषि में सबसे पहले जो फसल उगाई थी उसने गेहूँ एवं जौ की उगाई थी। ठीक है, इसके साथ साथ उसने पशु का पालना सीख लिया था और जो उसका प्रथम पालतू पशु था वह कुत्ता था। दोस्तों क्वेश्चन बन जाता है कि मनुष्य ने सबसे पहले किसको पालतू पशु बनाया था, तो आंसर बन जाएगा कुत्ता। दोस्तों अगले इसको कुछ दो पॉइंट और देख लेते हैं कि क्या क्या है। मनुष्य ने सर्वप्रथम तांबा धातु का प्रयोग किया तथा उसके द्वारा बनाया गया जो हथियार था यानी औजार था वो कुल्हाड़ी थी। क्वेश्चन बनता है कि सबसे पहले जो औजार बनाया था वो क्या बनाया था, कुल्हाड़ी। और मनुष्य ने सबसे पहले जो जो प्रयोग किया था किस धातु का प्रयोग किया, तांबे का। आगे देखते हैं, भारत का सबसे प्राचीन नगर मोहनजोदड़ो था, जिसे सिंधी भाषा में जिसका अर्थ है मृतकों का टीला। दोस्तों क्वेश्चन बन जाता है भारत का सबसे प्राचीन नगर, ठीक है, सिंधु सभ्यता में कौन सा था, मोहनजोदड़ो, और इसका अर्थ है मृतकों का टीला। तो दोस्तों ये कुछ अच्छे से मैं कुछ टॉपिक थे जो हमने अच्छे से डिटेल में समझे। अब बात कर लेते हैं सिंधु सभ्यता से संबंधित कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट के बारे में जो बार बार एग्जाम में बनते हैं और इनसे क्वेश्चन अच्छे से हर एक एग्जाम में एक नए क्वेश्चन बन के हमें मिल जाता है। तो दोस्तों देख लेते हैं कुछ most important point. Radio carbon यानी सी फोर्टीन जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिंधु सभ्यता की सर्वमान्य तिथि जो मानी गई है वो 2400 ईसा पूर्व से लेकर सत्ताईस सत्रह सौ ईसा पूर्व के बीच की मानी गई है। ये बात क्लियर है दोस्तों। सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम साहनी ने की है। इसको हम डिटेल में ट्रिकली आगे पढ़ेंगे। आगे देखते हैं, सिंधु सभ्यता के लोग धरती को उर्वरता की देवी मानकर उसकी पूजा करते थे। ये बात तो क्लियर है कि वे लोग धरती की पूजा करते थे जैसे कि आज हम करते हैं। अगला देखते हैं, सिंधु सभ्यता में मातृ देवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी। मातृ देवी का मैं आपको स्थिति दिखाता हूँ, उनकी जो मातृ देवी थी ये थी, तो ये उनकी उपासना करते थे। पशुओं में कुबड़ वाला सांड इस सभ्यता के लोगों के लिए विशेष पूजनीय था, यानी सबसे ज्यादा जो पूजा होती थी, जो सबसे ज्यादा विशेष पूजा होती थी वो कुबड़ वाला सांड, जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे होंगे, इसकी पूजा करते थे। सेदबवासी यानी सिंधु सभ्यता के लोग सूती एवं ऊनी वस्त्रों का प्रयोग करते थे, जैसे कि आज हम करते हैं। सिंधु घाटी के लोग तलवार से बिल्कुल भी परिचित नहीं थे, यानी वे तलवार के बारे में बिल्कुल नहीं जानते थे। पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति सेदव सभ्यता में प्रचलित थी, यानी उस लोग उन दिनों में भी पर्दा प्रथा और वेश्यावृत्ति होती थी। शवों को जलाने एवं गाड़ने दोनों प्रथाएँ प्रचलित थी। आज की तरह जैसे हम अलग अलग जो धर्म के लोग होते हैं अलग अलग प्रकार से गाड़ते हैं और जलाते हैं, तो हड़प्पा के जो लोग थे वो सबको दफनाने का काम करते थे, जबकि मोहनजोदड़ो के जो लोग थे वो सबको जलाने का काम करते थे। दोस्तों इसमें ट्रिक लगा सकते हैं कि मोहनजोदड़ो यानी मोहन, मोहन यानी श्री कृष्ण, और कृष्ण जो है वो हिंदू के देव हैं। तो दोस्तों हिंदू क्या करते हैं, अपने शवों को जलाते हैं। तो इस प्रकार से मोहनजोदड़ो के लोग जो थे वो शवों को जलाने का कार्य करते थे। सेदव सभ्यता के विनाश का जो संभवतः सबसे प्रभावी जो कारण बताया गया है वो बाढ़ बताया गया है, यानी बाढ़ के कारण सिंधु सभ्यता का विनाश हुआ है। सिंधु सभ्यता की लिपि जो है वो भावनात्मक है। ये लिपि दाएँ से बाईं ओर लिखी जाती है, परंतु ये जो लिपि थी जो अज्ञात थी। दोस्तों क्वेश्चन बन जाता है कि सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी, तो आंसर बन जाएगा अज्ञात। सिंधु सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति अपनाई। ठीक है दोस्तों, तोल की इकाई संभवतः सोलह के अनुपात में थी। उनकी जो तोल के अनुपात जो इकाई थी वो सोलह के अनुपात में थी। यातायात के लिए दो पहियों एवं चार पहियों वाली बैलगाड़ी का उपयोग करते थे। ठीक है, ये लोहे से अपरिचित थे, यानी कि एक ऐसी धातु जिसको वे नहीं जानते थे वह थी लोहा। आगे देखते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं दोस्तों अब जो सिंधु सभ्यता के जो प्रमुख स्थल थे वो कौन सी नदी पर बने हुए थे, उनके उत्खननकर्ता कौन थे और कौन से वर्ष में उनकी खोज की गई और उनसे संबंधित क्या क्या जानकारी हमें मिली। कुछ हल्के फुल्के जो हमारे जो बार बार क्वेश्चन बनते हैं, जिनसे ज़्यादा क्वेश्चन बनता है, उनको हम एक बार देख लेते हैं। तो पहला प्रमुख स्थल आता है हड़प्पा, और ये कौन सी नदी के किनारे बसा था? रावी के। और इसके जो उत्खनन करते थे वो थे दयाराम साहनी, और इसकी जो खोज की थी वो 1921 में की गई थी। संबंधित जानकारी में देख लेते हैं दोस्तों, ये पाकिस्तान में स्थित है, यानी आप जो प्रेजेंट में है ये पाकिस्तान में स्थित है। सबसे ज्यादा मोहरों पर एक सिंग वाले पशु की छाप मिलती है। अगर क्वेश्चन बनता है कि सबसे ज्यादा मोहरों पर एक सिंग वाले पशु की छाप जो मिलती है वो सबसे ज्यादा कौन से वाले आ, किस नगर की मिलती है, तो आंसर लगा सकते हैं हड़प्पा। हड़प्पा में सबों को दफनाने का दफनाने की प्रथा थी, जैसे हम पिछले पीछे इसके बारे में बता चुके हैं। ठीक है, चलो ट्रिक लगा लेते हैं। कैसे याद करेंगे कि हड़प्पा रावी नदी के किनारे बसा हुआ है और इसे उत्खनन करता है वो दयाराम साहनी है, और जो वर्ष था वो उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्कीस में इसकी खोज की गई थी। तो हम कैसे याद रख सकें ताकि हम आगे तक इसको याद रखें, तो दोस्तों ट्रिक लगा लेंगे एक, रवि को दया न आई उसने 21 बार हड़प लिया। दोस्तों एक बाकी याद कर लेंगे, रवि को दया न आई उसने 21 बार हड़प लिया। दोस्तों रवि से याद रखेंगे रावी, दया से याद रखेंगे दयाराम साहनी, और 21 से याद रखेंगे 1921, और हड़प से याद रखेंगे हड़प्पा। तो दोस्तों अगर आप दो बार इस वाक्य को बोलेंगे तो आप, मैं मानता हूं कि आप इजीली इसको याद कर सकते हैं। यानी जो हड़प्पा जो स्थल है वो रावी नदी के किनारे बसा हुआ है और इसके उत्खननकर्ता जो है वो दयाराम साहनी है, और ये वर्ष 1921 में इसकी खोज की गई थी। आगे देखते हैं, आगे आता है मोहनजोदड़ो। दोस्तों मोहनजोदड़ो जो है वो कौन सी नदी पर है? वो सिंधु नदी पर है, और इसके उत्खननकर्ता जो है वो राखलदास बनर्जी हैं, और इसकी जो खोज की गई थी 1922, यानी ठीक इसके एक साल बाद। ये आप आराम से इसको याद रख सकते हैं। बात संबंधित जानकारी में देख लेते हैं। ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। अगर हम आपकी बात करें तो ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है, और जो इसका अर्थ होता है वो मृतकों का टीला, जिसे हम पीछे बता चुके हैं। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। यहाँ से क्या क्या मिला है? एक जो नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति मिली है, तीन मुख वाले देवता यानी पशुपतिनाथ की मूर्ति और सबसे बड़ा जो स्नानगार है, जो सबसे बड़ी यहाँ की जो वो थी इमारत, वो वो यहाँ से प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। भारत का सबसे प्राचीन नगर एवं सिंध सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल। मैंने इस बारे में पहले ही बता चुका हूँ कि भारत का सबसे प्राचीन नगर जो था वो मोहनजोदड़ो था और सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल यही था मोहनजोदड़ो। सिंध का बाग जो कहा जाता है वो मोहनजोदड़ो को ही कहा जाता है। दोस्तों, इससे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, इसे जरा ध्यान से देखने वाली बात है। तो दोस्तों, देख लेते हैं कि मोहनजोदड़ो सिंधु नदी पर बसा है और ये राखाल दास ने इसकी जो इसकी खोज की थी और 1922 में की थी, इसे हम कैसे याद रखें? तो इसकी हम एक ट्रिक लगा लेंगे। ट्रिक है मोहन और सिंधु। दोस्तों, सिंधु आप जानते हैं एक प्लेयर है, तो मोहन और सिंधु 22 मिनट से राख में खेलते हैं। मोहन और सिंधु 22 मिनट से राख में खेलते हैं। मोहन से याद रखेंगे मोहनजोदड़ो, सिंधु से याद रखेंगे सिंधु नदी पर, 22 मिनट यानी 22 से याद रखेंगे 1922 और राख से याद रखेंगे राखलदास बनर्जी। तो दोस्तों आपको अच्छे से याद हो गया होगा। अगला देखते हैं, अगला आता है चन्हुदड़ो। दोस्तों चन्हुदड़ो क्या था? ये कौन सी नदी पर बसा था? ये सिंधु नदी पर बसा था और जो इसके उत्खनन करता थे वो गोपाल मजुमदार थे। बात की जाए उन कौन से वर्ष में था, तो ये 1931 में था, करीबन पहले वाले के ठीक एक दस साल बाद इसकी खोज की गई थी। तो इसमें क्या था दोस्तों, ये सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित है, इसके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो इसमें देख लेते हैं, इसमें एक ट्रिक लगा लेते हैं। गोपाल और सिंधु 31 लोगों से चंदा मांगते हैं, ठीक है, गोपाल और सिंधु 31 लोगों से चंदा मांगते हैं। गोपाल से याद रखेंगे गोपाल मजुमदार, सिंधु से याद रखेंगे सिंधु नदी, 31 से याद रखेंगे 31 लोगों यानी 1931, और चंदा से याद रखेंगे चन्हुदड़ो। ठीक है दोस्तों, अच्छे से आपको याद हो गया होगा। एक दो बार आप इनको अगर रिवीजन करेंगे, अगर आप एक दो बार दोहरा लेंगे इन वाक्यों को, तो आप अच्छे से याद कर पाएंगे। आगे देखते हैं रंगपुर। रंगपुर में क्या था दोस्तों, ये कौन सी नदी के? मादरा नदी के। और ये जो इनके जो उत्खनन करते थे वो रंगनाथ राव थे और इसकी जो खोज की गई थी उन्नीस सौ तिरपन उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। संबंधित जानकारी में देख लेते हैं, ये गुजरात का काठिया काठियावाड़ जिले में स्थित है। तो दोस्तों इसकी ट्रिक लगा लेते हैं, कैसे याद रखेंगे इसको, सॉरी इसे एक पहले और देख लेते हैं। चावल के जो दाने मिलते हैं, ठीक है दोस्तों, चावल के जो दाने मिले हैं, यहाँ से जो मिले हैं रंगपुर से चावल के दाने मिले हैं, ठीक है। और इसकी जो ट्रिक देखेंगे, ट्रिक क्या है इसकी, तिरपन से चौवन, ठीक है, फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर की मदिरा से रंगा रंग हो गया, यानी आपने तिरपन चौवन रुपए की दारू खरीदी होगी, ठीक है, मदिरा से याद रखेंगे दारू है ना, तिरपन चौवन रुपए की मदिरा खरीदी और उससे जो रंगा रंग हो गया, यानी जो माहौल था वो रंगा रंग हो गया। बस थोड़ा सा दिमाग में रखना है कि दारू हमने कितने खरीदी, तिरपन चौवन की, है ना, थोड़ी सी दिमाग लगा सकते हैं, तिरपन चौवन की दारू खरीदी, यानी तिरपन चौवन की मदिरा से रंगारंग हो गया। तिरपन चौवन से याद रखेंगे तिरपन चौवन सन में, और मदिरा से रखेंगे मादर नदी, और रंगा से रखेंगे रंगपुर, है ना, और रंगनाथ, इन दोनों से याद रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसलिए आपको याद हो जाएगा। एक दो बार अगर आप वीडियो देखेंगे या आप इसको एक दो बार दोहराएंगे तो आप अच्छे से इसको सीख पाएंगे। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला स्थल आता है रोपड़। ये कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ? सतलज के। और जो इसके उत्खनन करता है कौन है? इसको उत्खनन करता है यज्ञदत्त शर्मा। और ये वर्ष में कौन सा था? तिरपन और छप्पन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ छप्पन में। जानकारी में देख लेते हैं, पंजाब का रोपड़ जिला है, ठीक है दोस्तों। और अब इसमें देख ले ट्रिक हम कैसे याद रखेंगे कि ये रोपड़ जो है सतलज नदी पर है और इसके जो उत्खनन करता है वो यज्ञदत्त शर्मा है। तो इसमें याद रखेंगे तिरपन छप्पन, तिरपन छप्पन रोकड़ लेकर, रोकड़ यानी कि पैसे लेकर शर्मा जी यानी पंडित जी ने यज्ञ किया, ठीक है। तिरपन छप्पन रुपए लेकर यानी रोकड़ लेकर शर्मा जी ने यज्ञ किया। दोस्तों अगर आप एक, एक दो बार दोहराएंगे तो मैं मानता हूं कि आप अच्छे से याद कर पाएंगे, क्योंकि इनसे क्वेश्चन बन जाता है और जब बनता है तो हम काफ़ी भूल जाते हैं क्योंकि हमारे अक्सर ये याद नहीं रहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है लोथल। दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, जैसे मोहनजोदड़ो से संबंधित है वैसे ही लोथल से भी काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। तो लोथल क्या है? ये भो-, भोगवा नदी पर बना हुआ है, ठीक है, भोगवा नदी पर है। और जो उत्खनन करता है इसके हैं रंगनाथ राव, और इसका जो वर्ष है 1955 एवं उन्नीस सौ बासठ। जानकारी में देख लेते हैं, गुजरात का अहमदाबाद जिले में पड़ता है और सबसे पहले चावल के जो दाने मिलते हैं वो लोथल से मिलते हैं दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले जो चावल के दाने मिलते हैं वो लोथल से मिलते हैं। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह यही माना जाता है। सिंधु सभ्यता का जो बंदरगाह है वो लोथल था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है इस चीज़ का, यानी इससे काफ़ी क्वेश्चन बनता है कि सिंधु सभ्यता का जो बंदरगाह था वो कौन था? लोथल था, ठीक है। लोथल नगर के घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। तराजू एवं अग्निकुंड की जो प्राप्ति हुई है वो लोथल से ही प्राप्त हुई है, ठीक है दोस्तों। ये आपको जो मैंने जानकारी वाले पॉइंट दिए तो एक दो बार अगर आप इनको देखेंगे तो अच्छे से याद कर पाएंगे। आगे देखते हैं, इसकी ट्रिक देख लेते हैं दोस्तों। ट्रिक क्या है? पचपन या बासठ लोगों ने रंग में भंग कर दिया। पचपन या बासठ लोग थे, मुझे कंफर्म नहीं है कितने लोग थे, पचपन से बासठ लोग थे, ठीक है, उन्होंने रंग में भंग कर दिया। पचपन बासठ से याद रखेंगे उनका सन, ठीक है। लोगों यानी लोग से याद रखेंगे लोथल, रंग से याद रखेंगे रंगनाथ और भंग से याद रखेंगे भोगवा। यानी ये आप आराम से लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित था और उत्खनन करता इसके रंगनाथ राव थे और 1955 एवं उन्नीस सौ बासठ में इसकी खोज की गई थी, ठीक है दोस्तों। आप आराम से इसको इजीली याद कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो कुछ आज के हमारे जो थ्योरी सेक्शन था वो खत्म हुआ। अब देख लेते हैं, कुछ टेस्ट लगाते हैं हमने कितना याद किया, ठीक है दोस्तों। देखते हैं, पहला क्वेश्चन है, पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ? दोस्तों पहिए का आविष्कार जो हुआ था, अभी मैंने बताया था आपको, पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ था? सबसे बाद वाले में, यानी कि नवपाषाण काल में, ठीक है। अगला देखते हैं, आग का आविष्कार किस काल में हुआ? दोस्तों आग का आविष्कार कब किया था? जब वे लोग शिकार करते थे, ठीक है। शिकार किस में करते थे? पूर्व पाषाण काल में करते थे, ठीक है। तो उसी के बाद उनके साथ साथ आग का आविष्कार हुआ था, तो नंबर ए। मनुष्य ने कृषि किस काल में करना शुरू किया? तो दोस्तों कृषि करना सबसे लास्ट वाले काल यानी कि नवपाषाण काल में किया, तभी नई क्रांति आई है। इस तरह से याद भी कर सकते हैं, कृषि करने से वे लोग नए हो गए या नया काम करना जान गए। आगे देखते हैं, हड़प्पा के खंडर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? दोस्तों मैंने हड़प्पा बताया था, हड़प लिया, किसने हड़प लिया? रवि ने। तो रवि से याद रखेंगे रावी। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, मोहनजोदड़ो के खंडर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? दोस्तों मोहनजोदड़ो, मोहन और सिंधु, ठीक है, 22 मिनट से राख में खेलते हैं, तो मोहन यानी सिंधु, तो कौन सी नदी होगी? ऑप्शन नंबर डी, सिंधु नदी। मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो दोस्तों सबसे बड़ा भवन जो था विशाल स्नानगार था, ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? दोस्तों सिंधु सभ्यता की घाटी की जो लिपि थी तमिल, ब्राह्मी, अरबी ज्ञात नहीं है। तो दोस्तों मैंने बताया था सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि थी वो ज्ञात नहीं है, यानी कि अज्ञात है। देवी माता की पूजा संबंधित थी, तो देवी माता की जो पूजा करते थे कौन लोग करते थे? आर्य सभ्यता के साथ, भूमध्य सागरीय सभ्यता के साथ, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ, उत्तर वैदिक सभ्यता के साथ। तो राइट आंसर होगा सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। सिंधु घाटी सभ्यता के पतन यानी नगर बंदरगाह कौन सा था? दोस्तों मैंने बताया था कि सिंधु सभ्यता का जो बंदरगाह था वो कौन था? लोथल, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला देखते हैं, सिंधु घाटी के लोग, लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किस मूर्ति की है? नटराज, नरसिंह, बुद्ध या नृत्य करती हुई मूर्ति? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नृत्य करती हुई मूर्ति। मोहनजोदड़ो का उत्खनन कार्य कब शुरू हुआ? तो दोस्तों मैंने बताया था मोहन और सिंधु 22 मिनट से, 22 यानी 1922, ऑप्शन नंबर डी। पहली बार कपास उपजाने का श्रेय किस सभ्यता को जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा सिंधु सभ्यता। अगला देखते हैं, सिंधु सभ्यता के लोग किस धातु से अपरिचित थे? तो दोस्तों मैंने बताया था सिंधु सभ्यता के जो लोग थे वो लोहा धातु से अपरिचित थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य भोजन क्या था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो गेहूं और जौ उगाना जानते थे। मृतकों का टीला किसे कहा जाता है? मृतकों का टीला मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो हड़प्पा सभ्यता जो थी वो कांस्य युग की, यानी ऑप्शन नंबर ए। हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे जनजातीय, ग्रामीण, शहरी, तो इसका राइट आंसर होगा शहरी, यानी ऑप्शन नंबर सी। हड़प्पा कालीन मोहरे अधिकांश बनी है सेल खड़ी से, दोस्तों राइट आंसर ए होगा। अगला देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल और सबसे भारत का सबसे बड़ा, सबसे पुराना जो है प्राचीन स्थल कौन सा है? मोहनजोदड़ो, ऑप्शन नंबर सी। हड़प्पा यानी सिंधु घाटी सभ्यता में पवित्र पशु कौन थे? कुबड़ बै, कुबड़ वाला बैल, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। मोहनजोदड़ो का अर्थ है, दोस्तों मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या है? मृतकों का टीला, कई बार बता चुके हैं दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता था? दोस्तों सिंध का बाग जो कहा जाता है वो मोहनजोदड़ो कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों आज का ये हमारा वीडियो तो दोस्तों आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।